मंगलवार की दोपहर को जो झमाझम बारिश हुई उसने nagpur को तो ठंडा कर दिया, लेकिन पुलिस प्रशासन के पसीने छुड़ा दिए। इस बारिश के दौरान जर्जर मकान के ढह जाने से उसके नीचे दबकर एक बुजुर्ग की मौत हो गई है। वहीं कई समस्याएं इस दौरान उत्पन्न हो गई।
nagpur शहर में मंगलवार को हुई तेज बारिश ने कई समस्याओं को निमंत्रण दिया है। मंगलवार की दोपहर अचानक हुई मूसलाधार बारिश ने प्रशासन और nagpur वासियों की नींद उड़ा दी है। टिमकी रामजी रोड में एक पुराना जर्जर मकान गिर गया। इसके नीचे एक 50 वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई और शहर भर में दर्जनों पेड़ गिर गए। पूर्व व मध्य nagpur की बस्तियों में जल निकासी व्यवस्था ओवरफ्लो हो गई, चेंबर चोक हो गई। इसके बावजूद भी हैरान करने वाली बात यह है कि मौसम विभाग के रिकॉर्ड में शून्य बारिश दर्ज की गई है। देर शाम तक नगर निगम का अग्निशमन विभाग और पार्क विभाग पेड़ों से संबंधित कॉल हैंडल कर रहा था। दमकल विभाग से मिली जानकारी के अनुसार टिमकी रामजी रोड स्थित धनराज पाटेकर के घर के पास मिट्टी और ईंट का काफी पुराना मकान गिर गया। गुलाबराव के घर की छत के नीचे गिरने से अशोक एरकुले उम्र 50 वर्ष गंभीर रूप से घायल हो गए। एरकुले को तहसील पुलिस के थानेदार इनकी मौजूदगी में एम्बुलेंस से अस्पताल ले जाया गया, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया। nagpur समेत पूरे विदर्भ में 6 मई तक येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान तेज हवाओं, गरज चमक के साथ जोरदार बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार हरियाणा और उसके आसपास पश्चिमी विक्षोभ के साथ एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना है। इसके अलावा दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश और तमिलनाडु के बीच विंड डिसकंटिन्यूटी बन रही है। बंगाल की खाड़ी, छत्तीसगढ़, कर्नाटक के आसपास साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है। बारिश की रफ्तार इतनी तेज थी कि nagpur में चेंबर और गटर लाइन तक चोक हो गई। 45 मिनट तक बरसने के बाद बादल शांत हो गए, लेकिन 15 मिनट बाद फिर बारिश हुई। तेज हवा और बिजली चमकने के साथ बारिश हो रही थी। बारिश का असर पूर्वी nagpur में ज्यादा देखने को मिला। रेलवे स्टेशन के पश्चिमी गेट पर भी पानी भर गया और शहर के कई इलाकों में पेड़ गिरने से दमकल विभाग की भी अच्छी हजामत हो गई।
गुलाबराव गुरव, ये दोनों भाई हम बाहर थे और एक भाई मैक्सी चला रहा था, मैं वाटोड़ा में था काम में। तो डेढ़ बजे बिजली कड़कड़ाई गई, वो घर पे आया, कपड़े निकाला उसने, कपड़े निकाला, मोबाइल चार्जिंग पे रखा उसने। अब वो बोल रहा था बारिश आ रही तो मैं घर पे सोता, बोले सोया था वो घर पे, तो पूरा दीवार नीचे गिर गया, तो वो पूरा दब गया। हमारे को पता नहीं कि है क्या नहीं है। फिर जब पुलिस वाले आए वो निकालने के लिए देखे तो बोले है, बोले मर गया, बोले तो ख़त्म हो गया।
INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।